फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे डे सिक्स का प्लान कि अगले 24 घंटे में आपको क्या कुछ करना है। अब देखो, ये जो पूरा वीडियो सीरीज़ है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको कुछ पढ़ाऊंगा नहीं यहाँ पर, मैं आपको सिर्फ ये बताऊँगा कि आपको अगले चौबीस घंटे में कौन कौन से टॉपिक्स को कवर अप करना है। आप उन टॉपिक्स को कवर अप करिए और नेक्स्ट डे जब आप देखेंगे वीडियो तो उसमें आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में मैंशन करिए कि आपने कितने टॉपिक्स को पढ़ा है और कहां-कहां से आपने चीज़ें कवर अप करी हैं। मेरा सजेशन यहाँ पर रहेगा कि study for civil services की जो पापा वीडियो है उसमें से उन टॉपिक्स को पढ़िए और वो एक ईजी तरीका है, आप ईजिली मतलब सारी चीज़ें वहाँ पर कवर अप कर पाओगे। जो बहुत ज़्यादा क्रूशियल फैक्ट्स होते हैं वो उसके अंदर इंक्लूडेड रहते हैं। अदरवाइज़ आप जहाँ से चाहो वहाँ से पढ़ो, जो भी आपके पास नोट्स हैं उनसे पढ़ो, बट पढ़ो ज़रूर, ठीक है। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को और बताता हूँ आपको कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपको कवर अप करने हैं अगले चौबीस घंटे में। सो इंडियन हिस्ट्री से शुरू करते हैं और बात करते हैं हम एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री की। एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री यानी कि प्राचीन भारतीय इतिहास की बात करेंगे। सो इसमें जो प्राचीन साहित्य रहा है और जो साहित्यकार रहे हैं, ठीक है, वो आपको पढ़ना है। यानी कि कौन सी बुक किसने लिखी, क्या कुछ था, ठीक है, साहित्य और साहित्यकार, इस वाले टॉपिक को ज़रूर कवर अप करिएगा। एक क्वेश्चन आपको 110% मिलेगा एग्जामिनेशन को में देखने के लिए और ये क्वेश्चन आपका मिडिवल और मॉडर्न इंडिया से एसोसिएट होकर आ सकता है। मतलब कुछ बुक्स आपको मिडिवल की दे देंगे, कुछ मॉडर्न की और कुछ एंशिएंट की, और आपसे पूछ लेंगे, ठीक है। सो अभी आपको क्या करना है, अगले 24 घंटे में कौन-कौन से साहित्यकार रहे हैं, क्या उनकी रचनाएं रही हैं, प्राचीन भारत की बात कर रहे हैं, उन सबको आप ज़रूर कहीं एक अपने माइक्रो नोट्स की फॉर्म में ज़रूर रखिएगा। अगर हैं तो वेल एंड गुड है, नहीं है तो उसको बनाकर रखिए और मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करिएगा। फिलहाल अगले 24 घंटे में आप इस चीज़ को कवर अप करिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं करंट अफेयर्स की। अब देखो, करंट अफेयर्स के लिए मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बोला हुआ है कि study for civil service का मंथली कंपाइलेशन आता है जिसमें 500 क्वेश्चंस रहते हैं। mcq वाले वीडियो की बात कर रहा हूँ। इसमें मैंने आपको बोला था कि आप लोग जो है पच्चीस, 20 से 25 क्वेश्चन डेली बेसिस पर कवर अप करिए। अभी तक 5 दिन ऑलरेडी गुजर चुके हैं। अब मुझे लगता है अगर आप इस प्लान को फॉलो कर रहे हो तो आप थोड़ा नंबर ऑफ क्वेश्चंस इंक्रीज कर सकते हो। अब क्या करना, 50 क्वेश्चंस कवर अप करना। अब ये 50 क्वेश्चन जब आप करोगे कैसे, मतलब उसको लिखने मत बैठ जाना, अगर लिखने बैठोगे तो बहुत टाइम लगेगा और फिर चीज़ें नहीं हो पाएंगी। आपको करना ये है, अगर किसी का अपॉइंटमेंट के बारे में है कोई पर्टिकुलर, अ, पॉइंट, ठीक है, फिर पर्टिकुलर करंट अफेयर्स, तो अपॉइंट खाली ये आपको लिखना है, अपॉइंट ऐप करके लिख देना, समझ जाओगे खुद ही। अपने लिए माइक्रो नोट्स बना रहे हो ना, सो अपनी बात तो आप समझ ही जाओगे। ब्रैकेट में लिखना उसका डेजिग्नेशन, सपोज अगर, अ, सी ए जी बना है, उसके बाद यहाँ पर उसका नाम लिख देना, ठीक है। इस तरीके से आप लिखना एकदम क्रिस्प, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आप पढ़ो तो बस एक सरसरी निगाह देखते हुए आप चलते चले जाओ, सारी चीज़ें रिकॉल हो जाएं। तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट वो है आपका ज्योग्राफी।
अब मैंने बोला सबसे इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि ये बहुत बार ऐसा होता है, आपको कितना भी आपने पढ़ा हुआ हो तब भी आपको बहुत परेशान करता है। सो ज्योग्राफी में आप क्या पढ़ेंगे ये ज़रूर समझिए। अब इसमें आप देखिएगा बहुउद्देशीय नदी घाटी, क्या देखेंगे, जो नदी घाटी परियोजनाएँ हैं उनको आप यहाँ पर कवर अप करिएगा। स्पेशली फोकस करिएगा यूपी की जो रिवर्स हैं, बट इसके साथ ही पेनिनसुलर इंडिया की और जो दूसरी नदियाँ हैं उन नदियों पर कौन-कौन सी नदी घाटी परियोजनाएँ चल रही हैं उन सबको यहाँ पर कवर अप करिएगा। माइक्रो नोट्स ज़रूर बनाइएगा, मैं आपको बार-बार सजेस्ट कर रहा हूँ। आप किस भी बुक से पढ़ रहे हो उस पर आप चाहे अंडरलाइन भी कर रहे हो, उसके बाद भी मैं आपको बोलूँगा कि आप अपने माइक्रो नोट्स ज़रूर बनाएं। कोई भी टॉपिक हो वो आधे पन्ने और हद से ज़्यादा अगर बहुत बड़ा टॉपिक है तो एक पन्ना, उसके अंदर उसके सारी चीज़ें कवर अप हो जानी चाहिए। इस तरीके से आपको अपने माइक्रो नोट्स बनाने हैं, ठीक है। सो, ये तो बात हो गई हमारी जिसमें हमने बात करी जीएस की, ठीक है। इसके अलावा हिंदी में आप क्या पढ़ेंगे, तो देखिए हिंदी में आप क्या करिएगा, हिंदी में विलोम शब्द से स्टार्ट करिए, इजी गोइंग है और आराम से हो सकते हैं। विलोम शब्द पढ़ेंगे कहाँ से, study for civil service के मेन चैनल पर जाइएगा, उसमें हिंदी की प्लेलिस्ट दी हुई है आरओ की, उसमें जाइएगा और वहाँ पर जो विलोम शब्द दे रखे हैं उनको पढ़ डालिएगा, ठीक है। और करिएगा क्या कि आपके पास कोई ना कोई बुक ज़रूर होगी जब आप समीक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे हो। सो जो बुक आपके पास है उसको खोल के बैठिएगा, जो भी आपको विलोम शब्द अपनी बुक में ना दिखे सिर्फ उसको अपनी बुक में मेंशन कर लीजिएगा, ठीक है। छोटा सा लिख के कहीं भी उसमें मेंशन कर लीजिएगा। इस तरीके से आप विलोम शब्द पढ़िएगा, पूरे पूरे कहीं लिखने मत बैठिएगा। जो बुक है उसको ऑलरेडी मतलब उसके अंदर गिवन है बहुत सारी चीज़ें, जो मिसिंग है उसको वहां पर कवर अप करिएगा। सो, इसी मैसेज के साथ में अब आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.